दोस्तो आज इस वीडियो में हम एक अलग ही टोपिक पर चच्चा करेंगे और वो टोपिक यह है कि जो नीट एस्प्रेंट हैं या फिर जो MBBS की स्टेडी कर रहे हैं जिनका स्लेक्शन हो गया है नीट में और वो मेडिकल कोलेज में पढ़ाई कर रहे हैं उन स्टुडेंट् को यूटूबर बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए यूटूब पर वीडियो बनाना चाहिए या नहीं बनाना चाहिए उनको कभ यूटूब पर आना चाहिए और वो कितना पैसा कमा सकते हैं इस यूटूब चैनल से उनका केरियर कितना सेफ है यूटूब पर तो इस व प्रेंट हैं उनको तो बिल्कुल भी यूटूब चैनल के नजदी खोलने की कभी सोचनी भी नहीं चीए कि मेरे को यूटूब चैनल ओपन करना चीए या नहीं करना चीए क्योंकि जिन बच्चों का अगर एक साल में सेलक्षन होता है वो यूटूब पर एक्टिव होते हैं यूटूब चैनल ओपन कर लेते हैं तो उनका सेलक्षन होना तो मुश्किल हो जाएगा अगर वो फिर भी ज्यादा कोशिज करते हैं तो एक साल की बजाए उनका तीम साल लग जाएगा सेलक्षन होते होते तो मेरा यह मानना है कि उनको तो यह सोचना भी नहीं चीए कि उन उनको भी यूटूब चैनल नहीं ओपन करना चाहिए क्यों क्योंकि उनका सफर अभी काफी लंबा है सबसे पहले साड़े चार साल उनको MBBS की स्टड़ी करनी है एक साल इंटरंशिप करनी है उसके बाद में तीन साल के लिए PG करनी है MDMS से PG करने के बाद में फिर उनको सुफर इस पेसलीटी कोर्स करना है DMC चोर्स करना है दो साल का तो इस प्रकार से यह केरियर उनका काफी लंबा है लंबा समय है 11 साल तक तो उनको भी स्टड़ी करनी ही करनी है तो अगर वो अभी इसी समय डाइवार्ट हो गई फरस्ट इयर यानि कि MBBS फरस्ट इयर में एडमिसन लेते ही वो यूटूब पर सेक्रिय हो गए तो वो अपने स्टड़ी पर टाइम नहीं दे पाएंगे यूटूब का एक ऐसा सिस्टम है ये एक ऐसा दलदल है इसमें आदमी अगर घुशते जाता है तो फिर निकल पाना मुश्किल है हर समय वो ये देखता है किसने क्या वीडियो डाला है मैं क्या वीडियो बनाऊं क्या टोफिक रहेगा मेरा वीडियो का तो उसको इसी से पुरसत नहीं होगी तो MBBS की स्टेडी करेगा कम और MBBS की स्टेडी इतनी कम भी नहीं है काफी ज्यादा स्टेडी है आप जितना पढ़ाई करोगे जितना आप स्टेडी करोगे उतने ही फाइदे में रहोगे अभी आने वाड़े समय में तो नेक्स्ट एक्जाम भी लागू हो गया है और इस नेक्स्ट एक्जाम के लिए आपको सुरू से तयारी करनी ही होगी यानि की फरस्ट एर, सेकिंड एर, फाइनल एर की जो आपके सब्जेक्ट है जैसे फरस्ट एर की आपके सब्जेक्ट है सब्जेक्ट भी आने हैं और फाइनल के सब्जेक्ट तो आने ही आने हैं टोटल 19 सब्जेक्ट जो MBBS में पढ़ाए जाते हैं वो पूरे के पूरे आपके नेक्स्ट एक्जाम में आएंगे तो जो बचे YouTube पर एक्टिव होंगे उनको कहीं न कहीं लोस होगा study में वो MBBS की study इतनी अच्छी तरह से नहीं कर पाएंगे जितना अगर वो YouTube पर ना होते तो वो अच्छी तरह से अपना study कर पाते अच्छी तरह से मेरा कहना ये है अच्छी तरह MBBS करो अच्छी मेहनत के साथ में MBBS करो अच्छे marks के साथ MBBS करो next exam अच्छे marks के साथ qualify करो ताकि आपका PG में क्यूंकि अभी तो next exam के marks पर ही तो PG में selection होना है तो आपको PG में selection आपका अच्छा हो PG में आपके अच्छी branch मिले आपको पूरे 19 subjects में तो demanding subject सिरफ 4-5 branch ही तो है जैसे surgery हो गया, medicine हो गया, gyino हो गया ये आपको subject नहीं मिलेंगे तो फिर PG करने का फाइदा क्या है अगर आप सुरू में ही YouTube की तरफ divert हो जाते हैं तो मेरा कहना ये है कि आप कहीं ना कहीं अपने study से कुछ ना कुछ समय मिस करेंगे और वो कुछ ना कुछ समय जो मिस करेंगे वो आपके लिए बड़ा ही नुकसान दाइक होगा मेरा हमेशा ये मानना हुआ है, मैं हमेशा ये मानता हूँ कि अगर आप किसी काम को कर रहे हैं तो पूरा मन लगा के आप उसी काम को करना है तब आप उसमें सफलता हासिल कर पाएंगे आप MBBS तो कर लेंगे MBBS कर लेंगे लेकिन आप अगर एक YouTuber नहीं है YouTube या फिर अन्ने कहीं आप अपना time spend नहीं कर रहे हैं आप पूरा time MBBS की study में लगा रहे हैं तो आपके लिए ये बहतर होगा YouTube पर आने की बजा तो मेरा फिर आपसे यही कहना है कि आप चाए किसी stage पर हो आप चाए MBBS की study कर रहे हो first year में हो second year में हो final year में हो किसी भी year में हो आपको YouTube channel बिलकुल भी open नहीं करना है हाँ MBBS के बाद आप सोचते हैं कि मैं आगे कुछ नहीं करना मैं यहीं अपने आगे career को stop कर रहा हूँ मैं यहीं से practice करना शुरू कर रहा हूँ तब आप YouTube channel open कर सकते हैं तब आप लोगों को YouTube पे पढ़ा सकते हैं अपना अनुभाव share कर सकते हैं लेकिन आप यह सोचते हैं कि मेरे को अभी MBBS करना है उसके बाद PG करना है उसके बाद super specialty course करना है उसके बाद आगे एक बहुत बड़ा doctor बनना है तब ये YouTube की तरफ में आपको बिल्कुल ही नहीं सोचना है कि मेरे को YouTuber बनना है या नहीं बनना है तो ये तो बात हो गई कि आपको YouTuber बनना चीए या नहीं बनना चीए पहले अपने आप career को समालो अपने future में आने वाले time में किसको कितना time देना है ये देखो आप उसके बाद सोचना आप YouTube पे आने की दूसरी बात YouTube का एक ऐसा सिस्टम है इसमें जो student है YouTube पे आते हैं शुरू सुरू में अच्छे चैनल चलते हैं YouTube के देखा गया है क्योंकि YouTube सुरू के चैनलों को परमोट काफी करता है उसके बाद चैनल को साल, दो साल, तीन साल, पांच, साथ साल लग जाते हैं तो YouTube चैनल को परमोट करना बंद कर देता है और उसके बाद में जो यूवर से आपके वो घटने लग जाते हैं नीट में तो ऐसा है कि नीट में जो फर्स्ट यर के student हैं जिनका नीट में selection हो जाता है वो automatic ही आपको छोड़ के चले जाएंगे second year में दूसरी साल नए आपके subscribe आएंगे वो आपको एक साल तक आप से जुड़े रहेंगे उनका selection हो जाएगा फिर वो हट जाएंगे तो इस प्रकार से हर साल नए विवर्स आते रहेंगे और पुराने वाले विवर्स घड़ते जाएंगे तो आपका एक वैसे ही YouTube से मतलब थोड़ा सा क्या है कि subscribe decrease होना शुरू हो जाएंगे तो YouTube की कमाई का जब हम देखे तो ये शुरुवाती में तो अच्छी कमाई होती है लोगों के अच्छे अच्छे कॉमेंट्स भी आते है लेकिन जग धीरे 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 टाइम निकलता है तब तब subscribe भी घटने लग जाते है और उसके बाद में धीरे धीरे आपकी जो कमाई है वो भी decrease होने लग जाती है तो मेरा तो कहना ये है कि यूटूब एक safe carrier नहीं है अमूमन यूटूब पर दो तरह के लिए लोग आते हैं सबसे पहले पैसा कमाने के लिए और दूसरा नाम कमाने के लिए तो मेरा जहां तक मानना है पैसा और नाम ये आपका जो यूटूब चैनल है वो दो चार साल ही चलेगा उसके बाद में decrease होना सुरू हो जाएगा तो ये student के लिए एक safe carrier नहीं है इसमें इसके बाद में हम बात करें कि यूटूब से आप कितना पैसा कमा सकते हैं तो यूटूब से मैं अपने पैसे की बात करूँ तो पैसे की कमाई उतनी ही होती है कि हम 4-5 student को free coaching में पढ़ा सकें इतना आप average coaching की fees का idea लगा सकते हैं कि एक student की average fees कितनी होती है साल में आप 4-5 student को free coaching पढ़ा सकते हैं बस यही इतनी कमाई होती है यूटूब से तो दोस्तों मैंने आपको सब कुछ ये एक आईना clear कर दिया है कि आपका यूटूब पर career बिलकुल भी safe नहीं है अगर आप जिन्दगी में कुछ करना चाते हैं जिन्दगी में आगे बढ़ना चाते हैं तो यूटूब चैनल खोलने की सोचना भी मत और सोचना तब जब आप किसी like बन जाओ उसके बाद आप यूटूब चैनल खोलने की सोचना अभी मैं आपको मेरा example देता हूँ मैं अपने बेटे को एक अच्छा plate form दे सकता हूँ वो भी mbbs कर रहा है लेकिन मैं उसको यूटूब के नजदीक भी नहीं आने देता क्योंकि जब तक वो इस like नहीं बन जाता तब तक यूटूब चैनल खोलने से कोई फाइदा नहीं है मैं आपको एक example देता हूँ जैसे माल लो first year में कोई student पढ़ रहा है उसने अपना यूटूब चैनल खोल लिया यूटूब चैनल ओपन कर लिया यूटूब पर वो active है वीडियोज आज कल यूटूब पर कौन से चल रहे है student मेरी hostal life क्या है मेरे class में क्या पढ़ाया जाता है कैसे पढ़ाया जाता है ये motivational वीडियो है इस परकार के वीडियोज काफी चल रहे है और उनी पर student के view जाते है तो student क्या सोचता है जैसे माल लो किसी student ने first year में ही अपना channel open कर लिया और उसकी class है dissection की class है professor पढ़ा रहा है तो वो इस सोचता क्या है कि मैं कैसे इस dead body का photo लो ता कि अपने channel पर डालू वो पूरे period यही सोचता रहता है वो जो professor क्या पढ़ा रहा है उसने ये कुछ नहीं चुना वो इसी ताक में रहता है मैं कब इसका photo लो कब मेरे net पर कैसे डालूँगा कैसे YouTube channel पर इसके बारे में बताऊंगा बस वो यही सोचते सोचते उसका पूरा class खतम हो जाता है उस class में उसने कुछ भी नहीं सीखा ये एक example दिया है मैंने आपको तो ये मैंने आपको इसलिए बताया है कि आप अभी बच्चे हो आगे future में आपको भहुत कुछ करना है आपको भहुत आगे बढ़ना है आपको एक अच्छा डोक्टर बनना है तो ये जो side में आपके disturb हो रहे हैं इनको बिल्कुल भी नदर अंदाज करते हुए आपको एक अच्छा डोक्टर बनने के लिए लगातार मेनत करनी होगी MBBS के दोरान आपको एक अच्छी study करनी होगी तब ही आप एक अच्छा डोक्टर बन पाओगे वीडियो काफी लंबा हो रहा है मैं इसको यहीं end करता हुआ आपको यह बोलना चाहता हूँ कि अगर आपने study करनी है तो YouTube चैनल बिल्कुल भी नहीं खोलना है बकि अगर आप YouTube चैनल open करते हैं किसी को कोई नुकसान नहीं है किसी को कोई फाइदा नहीं है लेकिन आपका अपने आपका नुकसान होगा ये मैं आपको clear बता देता हूँ तो ये मेरे कुछ views थे जो मैंने आपके साथ share किये हैं आपको अच्छा लगे तो मेरी बातों पे अमल करना बुरा लगे तो मुझे माप कर देना इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं end करते हुए आप से लेता हूँ विदा जैहिंग